Good afternoon, welcome to my channel ALLJoB Notification. So friends, ये IBPS RRB PO का प्री का मेमोरी बेस्ड टेस्ट है, ओली बोर्ड मॉक टेस्ट से मैंने ये लिया है। सो आज इसमें हम देखेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चन पिछले साल पूछे गए थे। सो आपके क्योंकि अब एग्ज़ाम होने वाले हैं, नोटिफिकेशन आउट हो चुके हैं, सो अभी से प्रिपेयर कीजिए प्री का भी, साथ साथ में मेंस के मॉक भी लगाना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि फिर प्री के बाद आपको काफ़ी कम टाइम मिलता है, मतलब विद इन वन मंथ उसमें आप जी के जी के पढ़ते हो, इसीलिए सब सब्जेक्ट को अभी से ही इक्वल टाइम दीजिए और मेंस का भी कंटेंट साथ में करते रहिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। ये है आपकी इनइक्वालिटी, बहुत ही ईजी होती है, बस इसमें सिंपल देखना है, बिल्कुल भी लिखने की ज़रूरत नहीं है आपको। अगर आप बिगिनर्स हैं तो आप लिख सकते हैं, लेकिन आप ऑलरेडी अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं काफ़ी टाइम से तो आपको पता होगा। यहाँ पे देखो क्या टी ग्रेटर है ई से, पहले एस ग्रेटर है टी से और एस ग्रेटर है ई से, तो टी और ई का नो रिलेशन बन रहा है तो गलत, ठीक है। वी ग्रेटर है के से, अब यहाँ पे देखो वी का एस के साथ दिया है, मतलब वी लेस देन एस और एस जो है वो ग्रेटर है ई फिर के, तो वी और के का भी नहीं कुछ बना तो ये भी रॉन्ग हो गया, तो दोनों ही रॉन्ग हो गया आपके, ठीक है। सो इसका आएगा neither one not two conclusion, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू। यहाँ पे आपको दिया है, हाँ इस टाइप की पज़ल आती है और आई थी पिछले साल, ठीक है। नाइन पर्सन दिए और ये तीन मंथ दिए, अगस्त सितंबर और अक्टूबर, पाँच बारह और अट्ठाईस को ये बॉर्न हुए हैं। तो देखो मैं बताती हूँ कैसे सॉल्व करना है इस टाइप के क्वेश्चन को आपको। यहाँ पे आपको मंथ लिख लेने हैं, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, ठीक है। और अगस्त में थर्टी वन डेज़ हैं तो ब्रैकेट में थर्टी वन लिख दिया, इसमें सितंबर में तीस होते हैं और अक्टूबर में थर्टी वन, ठीक है। बाकी ऐसे लिख दिया। आ, वैसे तो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी बना के चलना, मतलब पर मेरे पास यहाँ पे स्पेस कम है तो मैं यहाँ पे पाँच, बारह और अट्ठाईस है, ठीक है। सो ये कर देती हूँ, ठीक है। आ, अब यहाँ पे क्या लिखा है, two person were born between V और एल के बीच में दो पर्सन है, ठीक है। अब यहाँ पे बोला N was born immediate before A, A के इमीडिएट ऊपर कौन है, एन, और N was born immediate before A and immediate after V, और वी के इमीडिएट बाद है एन, ठीक है। अब बोला है five person were born between Q और जी के बीच में है आपके पाँच person. G who was born on odd number date, G जो कि ऑड डेट पे है, अब ऑड डेट के है बारह और अट्ठाईस तो इवन है, तो जी पाँच को बॉर्न है, ठीक है, ये पता लग गया। अब बोला है Z was born immediate before D, तो डी के इमीडिएट ऊपर होगा जेड, ठीक है। और क्या बोला है, three person were born between Q और एन, क्यू और एन के बीच में आपके तीन पर्सन, तो कहाँ से स्टार्ट करेंगे आप इसे, आ, क्या बोला है? जी है आपका पाँच तारीख को, ठीक है? तो जी अगर मैं यहाँ पे ले लेती हूँ, ठीक है, जी और क्यू के बीच में पाँच पर्सन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है? या फिर आप जी अगर यहाँ पे रखते हैं तो जी के बाद पाँच परसेंट तो एक, दो, तीन, चार, पाँच नहीं आएगा, है ना? एक, दो, तीन, चार, पाँच हाँ जी ऊपर ही आएगा, या फिर जी नीचे भी आ सकता है मतलब जी और क्यू के बीच में पाँच हैं। चलो पहले हम ऐसे देख लेते हैं पॉसिबिलिटी। अब बोला है, क्या बोला था और वी के बाद एन है और एन के बाद क्यू और एन के बीच में तीन है, तो एक, दो, तीन, क्यू और एन के बीच में तीन है। अब वी के इमीडिएट बाद एन है, एन के इमीडिएट बाद ए है, ठीक है। और क्या बोला था यहाँ पे हम हमें डी के इमीडिएट ऊपर जेड है और वी और एल के बीच में दो है, है ना? हम्म, नहीं वी और एल नहीं, क्या लिखा है, टू पर्सन वी और एल, हाँ वी और एक दो, वी और एल के बीच में दो है। और यहाँ पे हमें क्या बोला था, डी के इमीडिएट ऊपर जेड है, मतलब डी के इमीडिएट ऊपर जेड इधर आ गया, तो हमारा क्या बचा अब, ए डी जी हो गया, ए डी जी भी हो गया, एल भी हो गया, एन भी हो गया, क्यू भी हो गया, एस वी जेड एस रह गया हमारा, ठीक है। सो ये हमारा बन जाएगा G V N A L S और क्यू जेड डी, ठीक है। मैं एक मिनट नोट कर लेती हूँ, G V N A L S और क्यू जेड डी, ठीक है। ये ऐसे बन गया। मंथ में क्या दिया, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, क्योंकि अगर मैं इसको डिलीट करूँगा ना एकदम से वो गायब हो जाएगा ये, ठीक है। सो यहाँ पे क्वेश्चन का देख लेते हैं, on which day S was born, S was born on twenty eighth September, ठीक है। नेक्स्ट क्या दिया है, find which of the following who doesn't belong to the group. अब बोला है V N D Q L, V N D Q और L, L I think L अगस्त में भी इकतीस डेज़ होते हैं और सब अक्टूबर में भी इकतीस, तो सितंबर वाले थर्टी डेज़ में I think L होगा इसमें different. How many person were born between Z और एन के बीच में कितने हैं, one two three, one two, one two three four four, ठीक है। और क्या था, which of the following is true, D twenty eighth October को है, ठीक है। वी बारह अगस्त को है, ये भी ठीक है। और ए अट्ठाईस सितंबर को है, ये गलत है, तो वन और टू ही फॉलो, ठीक है। बाकी हमें बाद में पता है। L was born immediate before and immediate after, L was born immediate before S, and immediate after A S और ये वाला आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एट पर्सन दिए sitting around a circular table facing inside and outside but not necessarily in the same order. ये आप कर लीजिएगा इस पजल को, ठीक है। मैं आगे चलती हूँ, ये आप देख लीजिए कि किस टाइप की पजल पूछी गई थी, ठीक है। इसके आपको बताना है क्या है। अब ये आ गया फ्रेंड्स आपकी चाइनीज़ कोडिंग, ठीक है। ये भी बहुत आ, वो होती है, मतलब इसमें आपको पहले कॉमन कॉमन ढूंढने होते हैं वर्ड, दोनों लाइन से देखो, जैसे यहाँ पे डाउन है, डाउन है और रूल है, डाउन और रूल यहाँ पे भी है, बिलो यहाँ पे भी है, बिलो यहाँ पे भी है, ऑर्डर और प्लेस अलग आएगा, बाकी तीन इसमें भी कॉमन होंगे, तीन इसमें भी कॉमन है, ठीक है। सो ये भी आप कीजिए, ठीक है। इसका आंसर बताना मुझे क्या आया, how place is coding in given code language, ठीक है। इसके पांच क्वेश्चन हैं चाइनीज़ कोडिंग के। बाकी हाँ, ये कि डेजिग्नेशन बेस्ड पज़ल भी आ जाती है अगर आपकी शिफ्ट काफ़ी अच्छी है, ख़ास करके जो सेकंड डे में थर्ड या फोर्थ शिफ्ट आती है, मतलब लास्ट डे जिनका पेपर होता है ना, उनको अपना तैयारी इस लेवल की करनी चाहिए कि आपका थोड़ा सा इजी से थोड़ा हायर लेवल होता है। क्यों, हर बार देखा है मैंने थर्ड और फोर्थ शिफ्ट काफ़ी हाई लेवल होता है और कई बार तो काफ़ी ही ज़्यादा होता है, ठीक है। तो आप अभी से प्रिपेयर कीजिए कि अपने डेजिग्नेशन बेस्ड पज़ल जो हैं, flat and floor based, box type, uncertain और मंथ एंड डेज़, इनको ज़्यादा कीजिए क्योंकि यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन आपके आएंगे, ठीक है। लेंदी लेंदी जो होते हैं, ये खास करके ये वाली पज़ल देख के ही परेशान हो जाते हैं बंदे, और अनसर्टन वाली भी कई बार टाइम लेट डूबती है, सो इनको ट्राई कीजिए, ठीक है। बाकी मैं बता देती हूँ और क्या क्या है इसमें। जैसे ये पेयर ऑफ लेटर है, ये तो आपको आते हैं निकालने, कैसे निकालना है बता देती हूँ। जैसे ड्यूरेशन है, यहाँ पे पढ़ लेना इंस्ट्रक्शन में, left hand as well as as they have between in English alphabetical series, मतलब आपको दोनों तरफ से देखने हैं, ठीक है, लेफ्ट और राइट से कितने पेयर बन रहे हैं। सबसे पहले तो वर्ड लिख दिया, फिर उसकी प्लेस वैल्यू डी फोर पे होता है, U twenty one R eighteen पे होता है, ये अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ है, ए वन पे होता है, टी ट्वेंटी पे होता है, I nine पे होता है, ओ फिफ्टीन पे होता है और एन फोर्टीन पे होता है। तो देखो चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह नहीं है, है ना, इक्कीस के बाद भी नहीं है, अठारह उन्नीस बीस एक पेयर बन गया, आ, बाकी आगे तो है नहीं। फिर एक दो तीन चार पाँच भी नहीं बना, नौ के बाद भी नहीं, पंद्रह चौदह का नहीं बनेगा। फिर अब हम राइट टू लेफ्ट चलेंगे तो चौदह पंद्रह एक पेयर बन गया, मतलब दो पेयर हो गए। फिर चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस नहीं है, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस नहीं, नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह भी नहीं है, फिर बीस के बाद भी नहीं है, एक दो तीन चार थर्ड पेयर ये बना, अठारह के बाद इक्कीस है नहीं है, मतलब तीन पेयर बने इसमें, ठीक है।
सो थ्री पेयर आ जाएगा। आगे चलते हैं। If in the word copyrights vowels are change to previous letter and consonant are change, तो ये भी आप देख सकते हैं। मिसलेनियस क्वेश्चन होते हैं एक एक मार्क्स के, इनको आप एंड में भी करें तो भी हो जाते हैं, ठीक है। ब्लड रिलेशन है, काफ़ी अच्छा है। ब्लड रिलेशन में ब्लड रिलेशन को हमेशा एंड में करना है क्योंकि ये आपका गेम बिगाड़ देता है, ठीक है। कई बार दिखने में छोटा लगता है लेकिन कुछ कंडीशन इसमें ऐसी होती है कि दो आपको लेने चलते हैं, क्योंकि कई बार जैसे सिस्टर इन लॉ बोला है तो वो हस्बैंड की मतलब जो वाइफ है उसकी सिस्टर हो सकती है, ठीक है, या फिर जो हस्बैंड की बहन है उसका हस्बैंड का भाई है उसकी वाइफ वो भी हो सकती है, ऐसे ऐसे करके, ठीक है। सो काफ़ी पॉसिबिलिटी बनती है इसमें, तो इसको एंड में कीजिएगा। तीन क्वेश्चन डेफिनेटली आते हैं। बाकी ये फोर मीनिंगफुल, अगर आपके वोकैब अच्छे तो लेकिन इस क्वेश्चन को ज़रूर कीजिए। अगर आपके दो बन गए ना वर्ड तो आपको यहाँ पे more than two one words बन रहे हैं तो आ जाता है कि वाई करो, अगर कोई भी वर्ड नहीं बन रहा तो Y, if more than one such word then Z as your answer. तो देखो यहाँ पे फर्स्ट पे क्या है, ए है, सिक्स पे one two three four five six पे एल है, और सेवन एट पे एन है, और नाइन पे ओ है, ठीक है। तो देखो क्या बना इसका, लोन बन गया, ठीक है। और क्या बन सकता है इसका, अलोन तो बन नहीं सकते क्योंकि ई तो है नहीं। और, और देखो और क्या वर्ड बनेगा इसका, आई थिंक वन वर्ड ही बना है ना। तो if more than one such, और बोला है without repeating which letter is third from left hand, अगर एक ही वर्ड बना है तो third letter from left hand A है, क्योंकि और इसका कुछ बन ही नहीं रहा है, ठीक है। अब चलते हैं आगे। टेन पीपल हैं standing alone in horizontal line facing north, बहुत ईजी है, कर लेना इसको, ठीक है। इसके क्वेश्चन है। और नेक्स्ट चलते हैं हम, हाँ सिलॉक्स, सिलॉक्स बता देती हूँ आपको। यहाँ पे कंडीशन ज़रूर पढ़ लेना कि कौन सा, कई बार यहाँ पे लॉजिकली डजेंट फॉलो ऐसा भी दिखा होता है, लेकिन यहाँ पे लॉजिकली बेसिकली प्री है आपका तो लॉजिकली फॉलो वाला ही ज़्यादातर आते हैं, लेकिन हो सकता है कि पैटर्न थोड़ा चेंज हो जाए क्योंकि कई बार पूछ भी लेते हैं, तो इसलिए इंस्ट्रक्शन ज़रूर रीड कीजिए, ठीक है। कैसे करते हैं सिलॉक्स को, आता है ना सबको, बस ओनली अ फ्यू वाले आजकल मेन उसमें चले हैं, तो कुछ बॉल ही बैट हैं, कुछ बॉल बैट नहीं है, ठीक है। सो और all bat are helmet, all bat helmet है। और क्या बोले, only a few helmet are wicket, कुछ हेलमेट ही विकेट है, कुछ हेलमेट विकेट नहीं है। तो ऑल बॉल्स बैट बन जाए एज ए पॉसिबिलिटी नहीं। अगर देखो ओनली अ फ्यू, ये ध्यान रखना कि ओनली अ फ्यू किसके साथ है, और सिर्फ कुछ बॉल ही बैट है, कुछ बॉल बैट नहीं है। लेकिन अगर पॉसिबिलिटी में बोलेगा कि ऑल बॉल्स बैट हो सकते हैं इज़ अ पॉसिबिलिटी तो रॉन्ग, लेकिन अगर यहाँ पे all bat being ball is a possibility दिया होता तो वो ट्रू होता है, ठीक है। अब all bat can be wicket, क्या ऑल बैट विकेट हो सकती है?
हम्म, हो सकती है क्योंकि इसका और इसका तो कुछ दिया नहीं है, ठीक है। तो ये हो सकता है, सेकंड इज़ ट्रू, तो इसका आएगा ओनली टू फॉलोज, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखो क्या बोले, कुछ फ्रूट्स वेजिटेबल्स हैं, कोई भी वेजिटेबल पोटैटो नहीं है, और ऑल फ्रूट्स आर टमाटोज़, जितने भी जो फ्रूट हैं वो टोमेटोज़ हैं, टोमेटो, ठीक है। इसलिए शॉर्ट फॉर्म में करना डिनोट। अगर कई बार दो आ जाते हैं वर्ड तो उसमें थोड़ा डिफरेंट से लिख दो, जैसे बॉल है तो बी ए एल लिख दो और बी ए टी को वैसे लिख दो, ठीक है, ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। अब है सम टोमेटोज़ आर वेजिटेबल, कुछ टोमेटोज़ वेजिटेबल हैं, ठीक है। कोई भी टोमेटो वेजिटेबल नहीं है, कोई भी टोमेटो वेजिटेबल नहीं है, रॉन्ग, क्योंकि यहाँ पे कुछ टोमेटो वेजिटेबल है, ठीक है। सो ये रॉन्ग हो गया, ओनली वन इज़ ट्रू, इसका आ जाएगा ऑप्शन नंबर फिफ्थ, ठीक है। आगे चलते हैं। अब यहाँ पे क्या बोले, only a few maize are solution. Only a few का मतलब क्या है कि कुछ मेज ही सॉल्यूशन है, कुछ मेज सॉल्यूशन नहीं है, इसीलिए इसको बीच में ऐसे ऐसे डिनोट कर दो। और ओनली अ फ्यू केस में क्या होता है कि अगर यहाँ पे दिया होगा कि क्या all solutions being maize is a possibility तो ट्रू होगा, लेकिन ओनली अगर बोलेंगे ऑल मेज सॉल्यूशन बन सकते हैं, क्या ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, तो रॉन्ग होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको स्टेटमेंट में दिया है कि सिर्फ कुछ मेज ही सॉल्यूशन है और कुछ मेज सॉल्यूशन नहीं है, उस वजह से वो पॉसिबिलिटी केस मेज के केस में रॉन्ग हो जाएगा। लेकिन अगर उल्टा सॉल्यूशन का पूछा है कि क्या सारे सॉल्यूशन मेज हो सकते हैं तो वो ट्रू होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोला है, only a few maize are solution, some solution are dilute, कुछ सॉल्यूशन डाइल्यूट है, नो लिक्विड इज़ डाइल्यूट, कोई भी लिक्विड डाइल्यूट नहीं है, नो का केस दोनों तरफ से होता है, ठीक है। आ, अब यहाँ पे कंक्लूजन में बोला है कुछ लिक्विड मेज बन जाए एज अ पॉसिबिलिटी, क्या हाँ यहाँ से बन सकता है, ठीक है, डेफिनेटली ट्रू, क्योंकि इनका कोई डायरेक्ट रिलेशन तो है नहीं। All maize can never be dilute, can never be में हमेशा देखना है कि पहले देखना आपकी क्या सारे मेज डाइल्यूट हो सकते हैं, मेज़ और डाइल्यूट का कोई रिलेशन नहीं है, तो कैन नेवर बी तो गलत हो गया, इसका only one is true. Okay, so next चलते हैं, ये भी इनइक्वालिटी है, कर लीजिएगा, काफ़ी ईजी है, ठीक है। ए, एक और रह गया आपका सिलॉक्स। हाँ, कई बार ऐसे भी होते हैं कि सिलॉक्स आगे पीछे दिए होते हैं, ठीक है, दो क्वेश्चन आगे दे दिए, दो क्वेश्चन एंड में दे दी, इसलिए क्वेश्चन पेपर को पहले गो थ्रू कर लेना कि क्या क्या ईजी आया है, फिर उसको सॉल्व कीजिए, ठीक है, या फिर जो ईजी ईजी मिल रहा है उसको करते जाइए, लेकिन पज़ल हमेशा बाद में कीजिए, पज़ल पहले ही मत कर दीजिएगा, चाहे आपकी कितनी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो। कई बार होता है कि आपने गलत पज़ल को हाथ डाल दिया, फिर आपका टाइम गया। यहाँ पे यही तो माइंड गेम चलता है इसमें, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोला, all lens, all lanes are trains, no train is curls, कोई भी ट्रेन कर्ल्स नहीं है, और ऑल कर्ल्स आर स्क्रीन, और कर्ल्स स्क्रीन है, ठीक है। अब यहाँ पे बोला है all lanes being screen is a possibility, हाँ स्क्रीन बन सकती है क्योंकि ये आ, उसके साथ नहीं है, कर्ल के साथ नहीं है, ठीक है। तो ये हो सकता है ऑल कर्ल्स लेंस बन जाए as a possibility, all curls lens बन जाए, नहीं कर्ल्स जब आ, बाहर से ही नहीं जा सकता तो ये अंदर लेंस के पास कहाँ पहुँच जाएगा, तो ये रॉन्ग हो गया, इसका आएगा ओनली वन इज़ ट्रू, ठीक है। बाकी चलते हैं अब यहाँ पे देखते हैं ओनली सिंगर्स, हाँ only singers are composers, only वाले का केस भी ध्यान से देखना, इसका मतलब क्या होता है ऑल कंपोजर्स आर सिंगर, ऐसे मतलब इसको उल्टा बनाते हैं हम, जैसे ऑल सिंगर्स आर कंपोजर्स है ना, लेकिन इसमें उल्टा बनाते हैं ओनली सिंगर्स आर कंपोजर, कि सिर्फ सिंगल ही कंपोजर है, इसका मतलब all composers are singer. Some, और यहाँ पे ध्यान रखना कि सिर्फ सिंगर ही कंपोजर है और कोई भी कंपोजर नहीं है, कंपोजर का रिलेशन और किसी के साथ भी होगा तो वो गलत होगा। सम वोकलिस्ट आर सिंगर्स, कुछ वोकलिस्ट सिंगर हैं और कुछ म्यूजिशियन वोकलिस्ट हैं, कुछ म्यूजिशियन वोकलिस्ट हैं। तब सम म्यूजिशियन आर सिंगर, क्या कुछ म्यूजिशियन सिंगर हैं? नहीं। सम वोकलिस्ट आर कंपोजर, कुछ वोकलिस्ट कंपोजर हैं? नहीं। कुछ वोकलिस्ट सिंगर दिए हैं लेकिन कंपोजर के साथ तो कोई रिलेशन नहीं है, तो दोनों रॉन्ग हो गया। तो ये क्या आ गया आपका नीदर नॉर। ओके, ये इनइक्वालिटी है, वापस इसको कीजिए आप, ये भी इनइक्वालिटी का क्वेश्चन है, इजी है, कीजिए, ठीक है। अब आ गया आपका क्वांट सेक्शन, ठीक है। ये इसमें डी आईज आपको तीन आएंगे, एक केसलेट डी आई तो पक्का ही आता है, एक बार ग्राफ या टेबुलर दे दिया जाएगा या फिर पाई चार्ट में दे दिया जाएगा, ठीक है। केसलेट डी आई तो अब आ, मतलब हर उसमें आता ही आता है, ठीक है। काफ़ी इजी दिया हुआ है, देखो टोटल नंबर ऑफ व्हीकल दिए हैं, बाकी सेल्स ऑफ व्हीकल की परसेंटेज दी है, बस काफ़ी इजी है। क्वेश्चन लेंथ दिए आते हैं आजकल, ठीक है। इनइक्वालिटी मतलब क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉरी, ये भी काफ़ी ईजी होते हैं। बस इसमें ये ध्यान रखना कि जैसे ऐसे आया था ना x square is equal to sixteen, तो इसके रूट क्या होंगे, अगर इवन पावर है तो रूट आएंगे प्लस माइनस, अगर ऑड पावर है तो उसके जैसे मानो सत्ताईस है तो उसके रूट क्या आएंगे, सिर्फ पॉजिटिव आएंगे, पॉजिटिव रूट। ऑड पावर है तो पॉजिटिव रूट और इवन पावर है तो प्लस माइनस दोनों रूट्स आएंगे। जैसे एग्जांपल देती हूँ आपको, जैसे यहाँ पे दिया है x square equal to sixteen, तो इसके रूट क्या आएंगे एक्स प्लस माइनस फोर। और अगर आपको दिया है जैसे y cube equal to two hundred sixteen, तो वाई के रूट क्या आएंगे इसमें सिक्स, पॉजिटिव में आएगा, ठीक है, क्योंकि six six thirty six, thirty six six two hundred sixteen, ठीक है।
तो ये ध्यान रखना इसमें। बाकी अगर ध्यान रखना, अगर यहाँ पे माइनस माइनस रूट है तो डायरेक्ट सी एन डी आएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे दोनों पॉजिटिव हैं और यहाँ पे एक प्लस में रूट है एक माइनस में, उस केस में इसके रूट आएंगे माइनस माइनस, इसके रूट आएंगे प्लस प्लस, तो पॉजिटिव वाला ग्रेटर होगा, ठीक है। बाकी आप वो ये कि साइन एक्सचेंज करके कर सकते हैं। अगर आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मैं उस पर सेशन ले लूँगी। मिसिंग नंबर सीरीज़ या रॉन्ग नंबर सीरीज़ की भी प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि आपकी शिफ्ट अगर सेकेंड डे में है तो डेफिनेटली रॉन्ग नंबर सीरीज़ आपको आएगी आएगी, और रॉन्ग नंबर सीरीज़ से बच्चा घबरा जाता है क्यों क्योंकि हमने प्रैक्टिस की होती है मिसिंग की, इसीलिए रॉन्ग नंबर सीरीज़ कुछ नहीं है, बिल्कुल वैसे ही है, लेकिन अच्छे से कीजिए सो हो जाएगा, ठीक है। ये नंबर सीरीज़ आपको बताने हैं इनके। फिर आपके अर्थमेटिक को बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये आपका मेंस में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ऐसा है कि प्री तो आपका हो जाएगा अगर विदाउट अर्थमेटिक करते हैं, लेकिन मेंस में आपको फिर दिक्कत आएगी। इसीलिए जैसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जैसे सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन, ठीक है, मिक्सचर एंड एलिगेशन, ट्रेन्स वाला, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस और टाइम एंड वर्क और मेंसुरेशन, ये टॉपिक ऐसे हैं जो आपको करने चाहिए और ये आपको प्रोबेबिलिटी, ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा मेंस में, ठीक है। ये देखो यहाँ पे दिया क्वाड्रेटिक, बीच बीच में दिया ना इन्होंने, कितने चालाक हैं। एज, एज वाला तो काफ़ी इजी होता है, पार्टनरशिप वाला भी काफ़ी इजी होता है, डुएबल होता है करने को। सो ऐसे ऐसे टॉपिक छांटने हैं आपको। ये देखो डी आई आ गई आपकी, कुछ नहीं है, क्या दिया है इसमें देखो, आ, बस डाटा को अच्छे से रीड करना है। डाटा इंटरप्रिटेशन वही होता है कि आप डाटा को अच्छे से रीड कीजिए। Following table represent the total denomination made by N G Os P और क्यू टुगेदर। टोटल डिनोमिनेशन दिए पी और क्यू की, जैसे 2011 में दिए इतने, ठीक है। जैसे सिक्सटी लाख है, फिर थर्टी फाइव लाख है, फोर्टी लाख है, सिक्सटी फाइव लाख है एंड फोर्टी फाइव लाख है, ठीक है। फिर टोटल डोनेशन जो एन जी ओ पी के द्वारा है सिक्सटी परसेंट, तो देखो जो चालीस परसेंट बच गई वो कौन करेगा, क्यू करेगा, ठीक है। वैसे यहाँ पे फोर्टी फाइव परसेंट अगर पी कर रहा है तो आपका जो फिफ्टी फाइव परसेंट है वो कौन करेगा, आ, वो आपका क्यू करेगा, ठीक है। थर्टी फाइव परसेंट ये कर रहे हैं तो ये सिक्सटी फाइव परसेंट कौन करेगा, पी क्यू करेगा, ठीक है। फोर्टी टू परसेंट कर रहा है वैसे ही आपका ये करेगा, फिर सिक्सटी फाइव परसेंट है वैसे आपका थर्टी फाइव परसेंट ये करेगा क्यू, ठीक है। तो बस बहुत सिंपल निकालना है, बस जो पूछा है आपसे वो निकालना है, ये पूरा टेबल सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन में जो पूछा है वो सॉल्व करते रहिए, उसी से टाइम बचेगा। अगर आप पूरा टेबल आगे सॉल्व करना है तो बस गया फिर टाइम, फिर मत सोचो कि आपका एग्जाम होगा क्लियर।
ये चीज़ें कोई नहीं बताता क्योंकि, और बहुत से कम टीचर्स ही हैं जो आपको अच्छे से गाइड करते हैं, जैसे अंकुश लांबा सर हैं, आशीष अरोड़ा सर हैं, आशीष अरोड़ा सर हैं, हर्षल अग्रवाल सर हैं मैथ्स के लिए। तो मेंस के लिए तो मैं कहती हूँ डेफिनेटली मेंस और प्री दोनों उनसे पढ़ो आप, एक बार पढ़ के देखो, आपको पूरा मतलब अर्थमेटिक से डर लगता है तो बिल्कुल आपका वो डर ख़त्म हो जाएगा और आपके एग्ज़ाम यूँ निकलेंगे। प्रॉपर गाइडेंस होना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स आज की डेट में, क्योंकि सब आज मतलब वही है कि भटक जाता है स्टूडेंट, किससे पढ़े पढ़ें किससे नहीं, ठीक है। इसीलिए जिन्होंने क्रैक किए हुए हैं पहले एग्ज़ाम, उन टीचर्स को आप फॉलो कर सकते हैं। देखो अप्रोक्सीमेशन है, ये भी काफ़ी ईजी होती हैं करने को, ठीक है। ये तो सभी करते हैं, सिंप्लीफिकेशन, अप्रोक्सीमेशन। एक करा देती हूँ, जैसे मैं आपकी यहाँ पे दो सौ पंद्रह पॉइंट एट फोर है तो यहाँ पे दो सौ सोलह लिख देना है, ठीक है, प्लस एक सौ बारह फिर माइनस ये कितना है नाइनटीन। तो देखो ब्रैकेट है तो ब्रैकेट बॉडमास का रूल यहाँ पे चलता है। बॉडमास क्या होता है, bracket of division, multiplication, addition and subtraction, ठीक है। सो यहाँ पे देखो ये कितना हो गया, छः और दो आठ, एक एक दो दो और एक तीन, तीन सौ, इससे उन्नीस क्या कितना हुआ तीन सौ नौ, ठीक है। तीन सौ नौ को फिर तीन से डिवाइड करना है तो वन हंड्रेड थ्री आ गया, one hundred three plus two x equal to x plus one forty two, ठीक है। तो वन फोर्टी टू और एक सौ तीन को यहाँ पे लेगी तो माइनस में आ जाएगा, तो बारह से तीन गया नौ, थर्टी नाइन आ गया। तो two x equal to x plus thirty nine, तो एक्स की वैल्यू आ गई आपकी थर्टी नाइन, ठीक है, ये आ जाएगा आपका। बस इसी तरह से आपको ये करना है। यहाँ पे फाइव सेवेंटी सिक्स आ गया, divided by forty eight minus eighty eight plus under root seven twenty two divided by nineteen, ठीक है, फिर प्लस टू इक्वल्स टू, तो इसको सॉल्व करना है, आपको बताना है आंसर क्या है। सो ये था, देखो एट्टी क्वेश्चन होते हैं, फोर्टी फाइव मिनट्स का टाइम है, तो अपना इक्वल टाइम डिवाइड करना है आपको, क्योंकि इसमें सेक्शनल टाइमिंग तो नहीं होता है ना, हाँ इक्वल टाइम दिया होता है फोर्टी फाइव मिनट्स का, तो आपको जल्दी से जल्दी करना है और अपना बेस्ट करना है। So all the best and bye bye, take care and do subscribe. तो सबमिट कर देते हैं अब हम, देखते हैं कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दिया। ओह एक रॉन्ग कर दिया हमने, देखते हैं क्या रॉन्ग हो गया भाई।
हम्म। हाँ देखो इसमें वो था ना लोन वाला, क्या गलत कर दिया, और भी बन सकता था। इस तरह से फंसते हैं इसमें, अगर आपको नहीं आते हैं ना तो स्किप कर सकते हैं आप इस क्वेश्चन को। क्या था ये? ओहो अच्छा, ये वो पेयर वाला था, इसमें क्या गड़बड़ कर दिया मैंने। D U R A T I O N, ठीक है, ये फोर था, ट्वेंटी वन आर एटीन पर था, ए वन पे, T twenty, I nine, O fifteen and fourteen, चार पाँच छः सात आठ नौ। अच्छा ये बनेगा एक, आई थिंक ये नहीं बनाया था मैंने। अठारह से बीस वाला दो बन गया था, एक दो तीन चार नहीं, और नौ नहीं, बाकी तो है नहीं, ठीक है। फिर बाकी एक ये बना था तीसरा पेयर चौदह पंद्रह का, फिर चौदह पंद्रह सत्रह अठारह उन्नीस बीस नहीं, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह नहीं, नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह नहीं, बीस के बाद बनी, फिर एक दो तीन चार, हाँ चार पेयर बन रहे थे, मोर देन थ्री, ठीक है। सो ये गड़बड़ हो गया था, मैंने वो डी का नहीं बनाया था उससे। सो ऐसी गलती नहीं करनी है मेरी तरह, ठीक है। So bye bye, take care and have a nice day.